प्रचंड विरोध और BJP में अंदरूनी तौर पर छिटपुट आवाजों के अलावा एक और BJP नेता ने नाराज होकर BJP अध्यक्ष को खत लिखा है। हिमाचल के पूर्व सीएम Shanta Kumar ने अमित शाह को चिट्ठी लिखी, आचार समिति बनाने की अपील की है जो आरोपी नेताओं की खबर ले सके।
इस बार हिमाचल के ठंडे पहाड़ से अशांति की आग उठी है। ललित मोदी विवाद और व्यापम घोटाले के आरोपों पर असहमतियों के जो चंद चेहरे BJP में नजर आए हैं, उनमें एक नया नाम Shanta Kumar का जुड़ गया है। उन्होंने पार्टी अध्यक्ष अमित शाह को एक लंबी चिट्ठी लिखी है।
बड़ी शान से केंद्र में हमारी सरकार बनी। एक साल उपलब्धियों का साल रहा। पहले साल का हम जश्न मना ही रहे थे कि अचानक ग्रहण लग गया।
आगे वो लिखते हैं,
राजस्थान से लेकर महाराष्ट्र तक घोटालों की खबर ने शर्म से हमारा सर नीचे कर दिया। भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता सिर झुकाकर चल रहा है।
Shanta Kumar ने पार्टी अध्यक्ष से एक नई आचार समिति बनाने की अपील की है।
केंद्र और राज्य स्तर पर ये समितियां लोकपाल की तरह काम करें। भारत में केवल हमारी पार्टी आशा की अंतिम किरण है। यदि हम भी इसमें सफल ना हो पाए तो देश हमें माफ नहीं करेगा।
बहरहाल, देश की चिंता में डूबे Shanta Kumar को पहले पार्टी के कोप से उबरना होगा। जेपी नड्डा ने उन्हें सोच समझकर बोलने की नसीहत दी है। BJP मानती है कि Shanta Kumar कांग्रेस के बहकावे में आ गए हैं।
That may be his opinion, or he might also have been influenced by the campaign that's going on. But let us see what is going to happen.
खुद Shanta Kumar कह रहे हैं कि वो अपने शब्दों पर कायम हैं।
पत्र के एक एक शब्द के साथ मैं खड़ा। जब कहीं कभी छींटे लगते हैं तो मन में पीड़ा व्यथा होती है। मैंने अपने मन की वेदना को, पीड़ा को अपने अध्यक्ष महोदय को पत्र में लिखा है।
ये अशांति कहां से उठी कहना मुश्किल है, लेकिन योग दिवस पर आडवाणी के साथ योग कर रहे Shanta Kumar ने शायद प्रश्नों की प्रेरणा वहीं से ली हो।
Shanta Kumar की चिट्ठी ने विपक्ष को सरकार पर हमला करने के लिए एक और हथियार दे दिया है। मतलब साफ है कि सरकार को विपक्ष से कम, अपने ही नेताओं से खतरा ज्यादा है। कैमरामैन पिनाकी सेन के साथ हिमांशु मिश्रा, दिल्ली।